तभी रोबी के स्कूल को दिखाया जाता है, जहाँ पर स्कूल में बहुत ज़्यादा भीड़ लगी हुई थी। जैसिका वहाँ जाकर देखती है तो रोबी जैसिका को प्रपोज कर रहा होता है, जिससे जैसिका नाराज़ हो जाती है और रोबी को डांटती भी है। और साथ में जैसिका ये भी बताती है कि वह किसी और से प्यार करती है, वो तुमसे प्यार नहीं कर सकती। तभी अगले सीन में स्कूल में होती है एक पेरेंट टीचर्स मीटिंग, जिसमें रोबी के पापा और मम्मी दोनों आते हैं। हालाँकि उनके बीच में पहले से तलाक हुआ होता है, इसलिए वो एक दूसरे से दूर बैठे थे। जैसे ही केल रोबी की स्कूल टीचर को देखता है, वो हो जाता है एकदम शौक, क्योंकि वो वही लड़की थी जिसके साथ वो एक रात सोया था। टीचर भी केल को देखकर एकदम से शौक रह जाती है। तभी एमिली पूछती है कि तुमसे ये शौक क्यों हो गई, तुम्हारा इसके साथ कोई चक्कर वक्कर तो नहीं चल रहा है। केल बताता है कि तुम्हारे तलाक देने के बाद मैं पूरे नौ औरतों के साथ सोया हूँ, लेकिन मैं सिर्फ उनके साथ सोया था, तुमसे तो मैं सच्चा प्यार करता हूँ। लेकिन एमिली वहां से गुस्सा होकर चली जाती है। अगले सीन में दिखाया जाता है हैना और उसके बॉयफ्रेंड और उसके कुछ दोस्तों को, जहां पर हैना अपनी पढ़ाई में पास हो चुकी है और उसके पास होने की खुशी में उसके बॉयफ्रेंड आज रात उसे कुछ कहने वाला है। लेकिन तभी पता चलता है कि उसका बॉयफ्रेंड उसे नौकरी के लिए ऑफर करता है, जो कि हैना सोच रही थी कि वो उसे प्रपोज करेगा। हैना वहां से चली जाती है उसकी नौकरी और उसे हमेशा के लिए छोड़कर, और वो जाती है जैकब के पास, जिसने उसे सबसे पहले प्रपोज किया था, और जाते ही उसे किस करने लगती है। बाद में जैकब उसे अपने घर पर ले जाता है। जैकब करना चाहता था उस लड़की के साथ सब कुछ काम, लेकिन वह लड़की मना कर देती है और इसी बात को देखकर जैकब को उससे प्यार हो जाता है। इसके बाद जैकब कर देता है हैना से वादा कि वो उसे कभी भी नहीं छोड़ेगा और उसी के साथ शादी भी करेगा, और इसी कारण वो क्लब जाना भी छोड़ देता है। लेकिन दूसरी तरफ केल जैकब को ढूंढ रहा था और वो क्लब में आकर उसे बार बार देख रहा था। केल कई दिन तक जैकब का फोन ट्राई कर रहा था, लेकिन उसका फोन नहीं लग रहा था। तभी दिखाया जाता है साथ में डेविड और एमिली को, जो रात का डिनर करने के बाद डेविड उसे छोड़ने के लिए उसके घर जा रहा था। घर छोड़ते छोड़ते वो एमिली को करने लगता है किस, लेकिन ये सब जेसिका देख लेती है और वहां पर रोबी भी होता है। तभी एमिली जेसिका को देने लगती है पैसे, क्योंकि जेसिका उसके घर बच्चों को संभालती थी, लेकिन जेसिका उसके पैसों को लेने से कर देती है मना और वहां से चली जाती है। अगले सीन में जेसिका वो करती है जैसा कि उसके फ्रेंड ने बताया था। वो कैमरे को सामने रखकर खींचने लगती है अपने गंदे गंदे फोटो, और वो बहुत सारे फोटो निकालने के बाद अपने फोटो को एक लिफाफे में रख देती है और उस लिफाफे के ऊपर लिख देती है केल का नाम, क्योंकि जेसिका केल को बहुत दिनों से चाहती थी। अगले सीन में एमिली करती है केल को फोन, और ये सब केल उसी के घर में छुपकर एमिली को देख रहा था, क्योंकि वो जानता था कि एमिली भी करती है उससे बहुत ज्यादा प्यार। एमिली झूठा बहाना करके केल से बात करना चाहती थी और केल ये सब समझ जाता है। अगले दिन को केल के पास आता है जैकब का फोन और वो उससे कहता है कि मैं आगे से अब क्लब नहीं आ पाऊंगा, क्योंकि मैं अपनी गर्लफ्रेंड से करता हूँ बहुत ज्यादा प्यार और आज मैं उसकी माँ से मिलने जा रहा हूँ रिश्ते की बात पक्की करने। तभी जेसिका की माँ को दिखाया जाता है जो कर रही थी जेसिका के कमरे की सफाई, और तभी उसे मिल जाते हैं जेसिका के गंदे गंदे फोटो और वो उन्हें ले जाकर जेसिका के बाप को दिखा देती है। उसका बाप केल को गलत समझकर उसे मारने के लिए जाने लगता है। जेसिका भी उसके पीछे पीछे गाड़ी लेकर जाती है। अगले सीन में केल ने अपनी बीवी को खुश करने के लिए बनाया था एक प्लान और वो उसके लिए सब चीज सरप्राइज रखने वाला था। तभी आ जाती है वहां पर हैना, जो जैकब को अपने माता पिता से मिलवाने के लिए लाई थी। पता चलता है कि हैना जो है वो केल की बेटी है, क्योंकि केल की शादी सत्रह की उम्र में ही हो गई थी। केल जैकब को अपनी बेटी के साथ देखकर चौंक जाता है, क्योंकि वो अच्छे से जानता था कि जैकब एक अच्छा लड़का नहीं है।
केल इस शादी के लिए मना कर देता है, तभी जेसिका का पिता आ जाता है और केल को मारने लग जाता है। केल को तो ये पता भी नहीं था कि जेसिका उसे चाहती है। तभी जेसिका अपने पिता को बताती है कि केल को तो पता भी नहीं है कि मैं इनको चाहती हूँ। तब जाकर कहीं जेसिका का पिता होता है शांत। तभी वहाँ पर डेविड आ जाता है जिसे एमिली चाहती है। डेविड को देखकर केल खो देता है अपना आपा और डेविड को वो मारने लगता है और वहाँ पर चारों लोगों में आपस में लड़ाई होने लगती है। दोस्तों ये बहुत हँसी की मूवी है, इसको ज़रूर देखना। लेकिन केल अभी भी अपनी शर्त पर ही टिका हुआ था कि वो जैकब से अपनी बेटी की शादी नहीं करेगा और इसीलिए जैकब और हैना उसके घर को छोड़कर चले जाते हैं और केल अपनी बीवी एमिली को डेविड के पास ही छोड़कर वहाँ से चला जाता है। अगले दिन को गेल जाता है क्लब और वहाँ पर जाकर बैठ जाता है बिल्कुल उदास। तभी वहाँ पर जैकब आता है और अपने किए की माफ़ी मांगने लगता है कि अब तो हमने शादी भी कर ली है, तुम्हारी बेटी को मैं पलकों पे बिठा के रखूँगा और बहुत खुश रखूँगा। लेकिन केल उससे कर देता है मना कि मेरे पास आने की कोई जरूरत नहीं है। अगले सीन में होती है स्कूल में एक पेरेंट्स टीचर्स मीटिंग, जिसमें केल भी अपने बच्चे रोबी के लिए वहाँ जाता है। रोबी स्कूल में टॉप रैंकिंग में आया था, इसलिए उसे भाषण देने के लिए बुलाया जाता है। रोबी वहाँ भाषण देता है कि प्यार व्यार कुछ नहीं होता, मैं अभी तेरह साल का हूँ और मैंने भी किया है प्यार, लेकिन मुझे धोखा मिल गया है। रोबी की ऐसी बातें सुनकर सभी लोग वहाँ हंसने लगते हैं। तभी कूदकर वहाँ आ जाता है केल रोबी के पास और वो कहता है कि प्यार बकवास नहीं है, प्यार सच्चा हो तो सब कुछ अच्छा होता है। और रोबी वहाँ भरी महफिल में जेसिका को I love you बोल देता है और जेसिका भी सुनकर खुश हो जाती है। और अंत में केल भी अपनी बेटी हैना को कर देता है माफ और जैकब को लगा लेता है अपने गले और सभी लोग वहाँ बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। और रोबी भी अपनी जेसिका के पास पहुँच जाता है। जेसिका रोबी को देखकर अब बहुत ज्यादा खुश हो रही थी और जो फोटो जेसिका ने केल के लिए निकाले थे वो दे देती है उन्हें रोबी को। रोबी उन फोटो को देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। जेसिका रोबी के गाल पर एक किस देकर वहां से चली जाती है और यहीं पर कहानी का अंत कर दिया जाता है। दोस्तों अगर कहानी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना।